हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत करता हूं Study Alert के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। तो आज हम आपके बीच में अयोध्या राम मंदिर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों की जो क्लास है वो आपके बीच में लेकर आ चुके हैं। आप सभी को पता है आने वाले आपके जितने भी अपकमिंग एग्जाम है, ठीक है, आने वाले आपके जितने भी एग्जाम है उनमें आपको राम मंदिर से संबंधित दो से तीन प्रश्न हर एग्जाम में देखने को मिलेंगे करंट के तौर पे। तो आज हम इस वीडियो में क्या करेंगे, राम मंदिर, अयोध्या राम मंदिर से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक ही क्लास में करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम इस क्लास में करने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, इन सभी क्वेश्चनों को अच्छे तरीके से याद करना है और सारे के सारे क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। एक भी क्वेश्चन आपका यहाँ पे ऐसा नहीं है कि जो इंपॉर्टेंट ना हो, सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। तो आपको क्या करना है, क्लास को एकदम अच्छे से एंड तक देखना है। चैनल पर आप पहली बार विजिट करो तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लेना भाई, ठीक है। इस चैनल पर आपको राम मंदिर से संबंधित आपके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन सारे क्वेश्चनों की क्लास मिलेगी, ठीक है। और आपके आगे एग्जाम उन सभी की करंट अफेयर की क्लास मिलेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और एक बात आप यहाँ पे ध्यान रखना, अंत में आपको, ठीक है, अंत में आपको कमेंट करके बताना है कि आपको कितने क्वेश्चन आते थे, ठीक है। मैं आपको जितने भी क्वेश्चन बताऊं, ठीक है, उन, उन उनके बाद, ठीक है, क्वेश्चन बताने के बाद उनके बाद आपको लास्ट में कमेंट करके बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन आपको आते थे या फिर आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। एकदम क्लास को अच्छी तरीके से देखना है। और क्लास की जो आपकी पीडीएफ है ये आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल की मैं लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रहा हूँ, वहां पे जाके आप इस क्लास की पीडीएफ देख लेना और एक बार वापस रिवीजन कर लेना। और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करना भाई, ठीक है, ये क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ज्यादा से ज्यादा संख्या में वीडियो को लाइक कर देना। देखो सबसे पहला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तिथि क्या है, ठीक है, ये हमें बताना है भाई। अब देखो ये क्वेश्चन आपका करंट का एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, चाहे आपका आने वाला एग्जाम कोई भी एग्जाम हो, ठीक है, सारे एग्जाम में आपका क्या इंपॉर्टेंट है कि रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तिथि क्या है या फिर क्या थी। एक तो है पंद्रह जनवरी 2024, एक का अठारह जनवरी 2024, एक का बाईस जनवरी 2024, एक का छब्बीस जनवरी 2024। अब आप ये मत समझ लेना कि ये क्वेश्चन इजी है, बिल्कुल से भी इजी क्वेश्चन है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन भले ही इजी हो लेकिन एग्जाम की दृष्टि से ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी बाईस जनवरी 2024, ठीक है, यानी रामलला की प्राण प्रतिष्ठा है, ठीक है, वो किस तिथि को होनी है, बाईस जनवरी 2024 को, ठीक है, या फिर हुई थी। आने वाले एग्जाम में इस टाइप के आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। उसके बाद आप अगला प्रश्न देखिए भाई, अयोध्या राम मंदिर के निर्माण का समय कितना है, ठीक है, अयोध्या राम मंदिर का जो अयोध्या में जो राम मंदिर बना है, ठीक है, उसमें निर्माण का समय कितना लगा, यानी निर्माण में उसमें कितना समय लगा था, आपको ये बताना है भाई। तो इसमें देखो यहाँ पे एक ऑप्शन तो मान लो आप दो साल एक है, तीन साल एक है, साढ़े तीन साल एक, आप यहाँ पे चौथा ऑप्शन कर लो भाई पांच साल, कितने पांच साल कर लो। तो इसमें आपको बताना है कितना साल लगा था, तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सी राइट हो जाएगा, यानी साढ़े तीन साल लगा था। कितना, साढ़े तीन साल। उसके बाद आप अगला प्रश्न देखिए भाई, अगला प्रश्न आपका क्या है, अगला प्रश्न है कि श्री राम श्री रामलला की नई मूर्ति की ऊंचाई कितनी है। ये क्वेश्चन आपका करंट की रिले, से रिलेटेड इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये प्रश्न क्या आपका करंट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि श्री रामलला की नई मूर्ति की ऊंचाई कितनी है, इकतालीस इंच है, इक्यावन इंच है, इकसठ इंच है, इकहत्तर इंच है। तो इसमें आपका क्या हो जाएगा, इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी इक्यावन इंच है। कितनी ऊंचाई कितनी है, इक्यावन इंच है, ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न आपका क्या कह रहा है, राम मंदिर का भूमि पूजन कब हुआ था ये बताना है भाई। राम मंदिर का भूमि पूजन कब हुआ था ये आपको बताना है क्वेश्चन नंबर तीन के अंदर। 2019 के अंदर हुआ, 2021 के अंदर हुआ, 2020 के अंदर हुआ या फिर 2018 के अंदर हुआ। तो इसमें आपका कौन सा राइट हो जाएगा, इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, ठीक है। कौन सा राइट हो जाएगा, सी राइट हो जाएगा, यानी 2020 के अंदर हुआ था। कब हुआ था, 2020 के अंदर हुआ था। और अगर आपको डेट पूछी जाए कि राम मंदिर का भूमि पूजन किस तारीख को हुआ तो आप क्या बताओगे, 5 अगस्त। तारीख क्या थी, 5, और महीना कौन सा था, अगस्त का, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या करे, कौन सी नदी अयोध्या के इतिहास की साक्षी मानी जाती है। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका करंट के अलावा भी बन जाता है, ठीक है। करंट के अलावा भी आपका यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। सरयू, यमुना, गंगा या फिर कावेरी। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी Saryu, option number A right हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या है, श्री राम की जन्मभूमि अयोध्या और श्री राम की जन्मभूमि अयोध्या को और किस नाम से जाना जाता है, ये और बताना आपको भाई, ठीक है। ये करंट के अलावा भी आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न है। फैजाबाद के नाम से, साकेत के नाम से, राम सीता की नगरी के नाम से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसमें कौन सा हो जाएगा, इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी साकेत के नाम से। अगला प्रश्न देखो, देखो एक बार आपको मैं पुनः बताता हूं, अभी भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि राम मंदिर अयोध्या राम मंदिर से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो दूसरी क्लास है वो भी हम आपके बीच में जल्द ही लेकर आएंगे, तो इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जैसे आपकी वो क्लास आएगी तो आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा, तो सब्सक्राइब करके रख लेना और नोटिफिकेशन बेल को आना, ठीक है। एक बात ये भी याद रखना, जो हमारी अयोध्या राम मंदिर से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की क्लास है वो आएगी, उसके लिए आप नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, ठीक है। उसके बाद देखिए राम मंदिर की ऊंचाई कितनी है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न है। राम मंदिर की ऊंचाई कितनी है, एक सौ इकसठ फीट है, एक सौ साठ फीट है, एक सौ सत्तर फीट है, या फिर यहाँ पे दो ऑप्शन सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा भाई, यानी राम मंदिर की ऊंचाई कितनी है, एक सौ इकसठ फीट है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या कह रहा है, राम मंदिर में कितने खंभे हैं, राम मंदिर में कितने खंभे ये बताना है। तीन सौ बानवे है, पांच सौ इक्यावन है, तीन सौ दस है, तीन सौ बारह है। तो सात नंबर में आपका कौन सा राइट होगा, अरे सात नंबर में आपका तीन सौ बानवे हो जाएगा, option number A right. Ram Mandir में कितने खंभे हैं, तीन सौ बानवे। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न आपका क्या कह रहा है, राम मंदिर में कितने मंडप है, राम मंदिर में कितने मंडप है, चार मंडप है, पांच मंडप है, दो मंडप है, दस मंडप है। देखो मैं आपको बता रहा हूं, अयोध्या राम मंदिर से संबंधित कोई भी क्वेश्चन आएगा ना, ठीक है, तो मैं आज आपको जो इंपॉर्टेंट इस इस क्लास में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा ना, उससे एक भी क्वेश्चन सिंगल आपका बाहर नहीं जाएगा। जितने भी राम मंदिर अयोध्या राम मंदिर से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने इस क्लास में डाल लिए भाई, एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा, बस क्लास को आपको एकदम कंटिन्यू देखते रहना है। तो आपका इसमें कौन सा हो जाएगा, पांच मंडप हो जाएगा। अयोध्या राम मंदिर में कितने मंडप है, पांच मंडप है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या बोल रहा है आपका, निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से कौन ने अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण करवाया, निम्नलिखित में से किसने अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण करवाया। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस पे एक बार स्टार लगा लेना और स्क्रीनशॉट ले लेना, आने वाला कोई भी एग्जाम उसमें सीधा सीधा छप सकता है करंट के तौर पे। तो पीओ सोमपुरा ने, वृंदा सोमाया ने, या फिर बीवी दोषी ने, या फिर चंद्रकांत सोमपुरा ने। तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, यानी चंद्रकांत सोमपुरा ने। अंत में आपको कमेंट करके भी बताना है कि आपको कितने क्वेश्चन आते थे या फिर आपको आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि राम मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया, ये बताओ भाई। राम मंदिर का निर्माण ये किसके द्वारा करवाया गया था? श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के द्वारा, या फिर उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, या फिर केंद्र सरकार के द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राम मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के द्वारा। ठीक है, अगला प्रश्न देखो, लला की प्राण प्रतिष्ठा शुभ मुहूर्त कितने समय का होगा? ठीक है, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का शुभ मुहूर्त कितने समय का होगा? 80 सेकंड का, चौरासी सेकंड का, 90 सेकंड का, या फिर 108 सेकंड का, या फिर आपको यह भी पूछा जा सकता है कि शुभ मुहूर्त कितने समय का था। ठीक है, इस टाइप का आपका क्वेश्चन आ सकता है। तो इसमें आपका क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, चौरासी सेकंड का। ठीक है, चौरासी सेकंड का आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? राम मंदिर परिसर के चारों कोनों में क्या है? राम मंदिर परिसर के चारों कोनों में क्या है? चार मंदिर है, चार स्तंभ है, चार घेरा है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका क्या हो जाएगा? इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा भाई, यानी चार मंदिर है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अयोध्या की विवादित भूमि से कौन सी ऐतिहासिक घटना जुड़ी है? पानीपत की लड़ाई, जलियांवाला बाग हत्याकांड, बाबरी मस्जिद, या फिर भारत छोड़ो आंदोलन। तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? इसमें आपका सी हो जाएगा, बाबरी मस्जिद विध्वंस। ठीक है, अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अयोध्या और विवाद फैसला बाद राम मंदिर शिलान्यास को कुल कितने दिन लगे थे, ये बताओ। तीस साल आठ महीने सत्ताईस दिन, बाईस साल आठ महीने सत्ताईस दिन, पंद्रह साल पांच महीने दस दिन, दस साल पांच महीने तीस दिन। तो इसमें आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी तीस साल आठ महीने सत्ताईस दिन लगे। अगला देखो, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अयोध्या किस राज्य में स्थित है, ये बताओ। अयोध्या किस राज्य में स्थित है? पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश। तो अयोध्या कहां पर है? अयोध्या है उत्तर प्रदेश के अंदर, यूपी के अंदर, ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अयोध्या में 22 जनवरी 2024 को जलने वाली अनोखी अगरबत्ती कितने फीट लंबी है, ये बताओ। 100, 101, 105, 108। तो इसमें आपका हो जाएगा 108। कितने फीट लंबी है? 108 फीट लंबी है, ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? बाबरी मस्जिद तोड़ी गई थी तब उस समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? राजनाथ सिंह थे, नारायण तिवारी थे, कल्याण सिंह थे, या फिर मुलायम सिंह यादव थे? तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कल्याण सिंह थे। उस समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? कल्याण सिंह। और अभी कौन है? योगी आदित्यनाथ जी। ठीक है, अगला प्रश्न देखो, अगला है कि अयोध्या राम मंदिर विवाद की सुनवाई कितने दिनों तक चली? पचास, चालीस, साठ, नब्बे।
तो इसमें आपका क्या होगा? इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी 40 दिनों तक। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न आपका क्या कह रहा है? अयोध्या विवाद का फैसला सुनाने में शामिल जजों में न्यायाधीश रंजन गोगोई के अलावा चार जज और कौन थे? ये बताओ, चार जज और है वो कौन थे? एक तो है न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़, एक है न्यायाधीश शरद अरविंद बोबड़े, एक है न्यायाधीश अशोक भूषण, एक है न्यायाधीश अब्दुल नजीर, एक है उपयुक्त सभी। तो इसमें आपको पता है कौन सा हो जाएगा, इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? 19 नंबर में आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न, हाँ सी हो जाएगा भाई। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न आपका क्या कह रहा है? बाबरी मस्जिद कब बनाई गई थी? बाबरी मस्जिद के बारे में पूछा गया आपसे, तो बाबरी मस्जिद आपको पता है 1528 में बनाई गई। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या है? अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना अंतिम फैसला कब सुनाया? अयोध्या विवाद को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने अंतिम फैसला कब सुनाया? 9 नवंबर 2019 को, 8 नवंबर 2019 को, 15 अक्टूबर 2019 को, या फिर 28 अक्टूबर 2019 को। तो इसमें आपका क्या हो जाएगा? इसमें आपका हो जाएगा 9 नवंबर 2019 को। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल कौन है? उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्र, अजय वरदान, आनंदीबेन पटेल या फिर जगदीप मुखी। तो इसमें आपका हो जाएगा सी। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या कह रहा है आपका? सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के किस अनुच्छेद के तहत अयोध्या की विवादित दो पॉइंट सत्तावन एकड़ जमीन पर मंदिर के लिए केंद्र सरकार को ट्रस्ट बनवाने एवं मुसलमानों को 5 एकड़ भूमि मस्जिद निर्माण हेतु आवंटित करने का आदेश किया? अनुच्छेद 142, अनुच्छेद 146, अनुच्छेद 182, अनुच्छेद 112। तो इसमें कौन सा हो जाएगा? इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखो, अनुच्छेद 142। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अयोध्या का परिवर्तित नाम क्या था? अयोध्या का परिवर्तित नाम क्या था? तो चॉइस में आपका हो जाएगा फैजाबाद। क्या नाम था? फैजाबाद। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या है? वर्ष उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद तोड़ी गई, उसमें भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसमें आपका क्या हो जाएगा? पीवी नरसिंह राव। अगला प्रश्न देखो, तो ये तो कुछ आपके इंपॉर्टेंट प्रश्न थे। देखो एक बार वापस से मैं आपको रिवीजन करवा देता हूं, लेकिन देखो ये लगभग आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अब आगे आपके आने वाली जो भी एग्जाम होगी उन सारी के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वैसे तो सारी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लेकिन इन क्वेश्चनों में से दो तीन क्वेश्चन आपको करंट के तौर पर हर एग्जाम में देखने को मिलेंगे, चाहे आपका आगे आने वाला कोई भी एग्जाम हो। और हमारी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो दूसरी क्लास है वो भी आपको जल्दी देखने को मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इनकी जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रहा हूँ। एक बार हम वापस रिविजन कर लेते हैं फटाफट। जैसे आपका पहला क्वेश्चन था रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तिथि क्या है या फिर क्या थी, तो आपको पता है बाईस जनवरी 2024 थी, ठीक है। उसके बाद देखिए अयोध्या राम मंदिर का निर्माण का समय कितना था, तो इसमें आपका हो जाएगा साढ़े तीन साल का। उसके बाद श्री राम श्री रामलला की नई मूर्ति की ऊंचाई कितनी थी, तो आपको पता है इक्यावन इंच, ठीक है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन था राम मंदिर का भूमि पूजन कब हुआ था, तो आपको पता है 2020 के अंदर हुआ। उसके बाद देखिए कौन सी नदी अयोध्या के इतिहास की साक्षी मानी जाती है, तो आपको पता है यहाँ पे सरयू। उसके बाद श्री राम जन्मभूमि, श्री राम की जन्मभूमि अयोध्या को और किस नाम से जाना जाता है, तो आपको पता है यहाँ पे ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, बी साकेत। और उसके बाद राम मंदिर की ऊंचाई कितनी है, तो आपको पता है एक सौ इकसठ फीट। उसके बाद आपका यहाँ पे अगला प्रश्न है राम मंदिर में कितने खंभे हैं, तो आपको पता है तीन सौ बानवे। उसके बाद राम मंदिर में कितने मंडप है, तो आपको पता है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी यानी पांच मंडप है। और निम्नलिखित में से कौन किसने अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण करवाया, तो आपको पता है चंद्रकांत सोमपुरा ने। राम मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के द्वारा करवाया गया। और उसके बाद देखिए राम रामलला की प्राण प्रतिष्ठा शुभ मुहूर्त कितने समय का है, है या फिर कितने समय का होगा, तो इसमें आपका हो जाएगा चौरासी सेकंड। और उसके बाद यहाँ पे राम मंदिर का परिसर के चारों ओर कोनों में क्या है, तो आपको पता है यहाँ पे ए चार मंदिर। उसके बाद अयोध्या की विवादित भूमि से कौन सी ऐतिहासिक घटना जुड़ी है, तो बाबरी मस्जिद की घटना जुड़ी है। अयोध्या विवाद फैसला राम मंदिर शिलान्यास को कुल कितने दिन लगे थे, तीस साल आठ महीने सत्ताईस दिन लगे थे। उसके बाद अयोध्या किस राज्य में स्थित है, तो उत्तर प्रदेश के अंदर है। अयोध्या बाई अयोध्या में बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को जलने वाली अनोखी अगरबत्ती कितने फीट की लंबी है, तो एक सौ आठ फीट की है और एक सौ आठ फीट लंबी है। बाबरी मस्जिद तोड़ी गई थी तब उस समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे, तो आपको पता है सत्रह में आपका क्या हो जाएगा सी यानी कल्याण सिंह। अयोध्या राम मंदिर विवाद की सुनवाई कितने दिनों तक चली, तो आपको पता है यहाँ पे बी चालीस दिनों तक। अयोध्या विवाद का फैसला सुनाने में शामिल जजों में न्यायाधीश रंजन गोगोई के अलावा चार जज और कौन थे, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी। और बाबरी मस्जिद कब बनाई गई, तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा बीस में सी पंद्रह सौ अट्ठाईस। अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना अंतिम फैसला कब सुनाया, तो इसमें आपका हो जाएगा इक्कीस में ऑप्शन नंबर कौन सा ए नवंबर 2019 को, 9 नवंबर 2019 को। उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल कौन है, तो उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल कौन है, आनंदीबेन पटेल। और सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के किस अनुच्छेद के तहत अयोध्या की विवादित दो पॉइंट स्वतंत्र एकड़ जमीन पर मंदिर के लिए केंद्र सरकार को ट्रस्ट बनाने एवं मुसलमानों को पांच एकड़ भूमि मस्जिद निर्माण हेतु आवंटित करने का आदेश दिया, तो अनुच्छेद एक सौ बयालीस। और अयोध्या का परिवर्तित नाम क्या है, फैजाबाद। और उसके बाद पच्चीस नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, वर्ष उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद तोड़ी गई, उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे, तो इसमें आपका हो जाएगा सी पीवी नरसिंह राव। तो ये तो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, मैंने वापस आपको रिवीजन करवा दिया है। और जल्दी इंपॉर्टेंट ये आपके जो क्वेश्चन है इनमें से आपको निश्चित तौर पर अयोध्या राम मंदिर संबंधित कोई भी अगर क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो इनमें से आपको देखने को मिलेगा और सौ परसेंट आपका एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। दो से तीन क्वेश्चन आपको करंट के तौर पर राम मंदिर अयोध्या राम मंदिर संबंधित निश्चित तौर पर आपके पूछे जाएंगे। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। धन्यवाद, thank you.